subscribe now and press the bell icon never miss an update hi friends welcome back to my channel friends आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डिलिट हुए फोटो को वापिस के से ला सकते हैं तो आप इस वीडियो में बने रहेगा उससे प्विडियो के आपको यहां पर क्रोप ब्राउजर को उपन करना हैفरेंड आप कोही और ब्राउजर भी यूज चर सकते हैं नो यहां पर आपको यह दिख रहे जैंद्स तो यह हमने से open किया है तो open होने के बाद आपको यहाँ पर clicker का option आ रहा है friends इस पर आपको एक बर click कर देना है तो यह हमने से click किया तो अब जो हमारी downloading start हो जाएगी friends तो यहाँ पर यह downloading start हो गई है friends आप देख सकते हैं तो यह हम पर पूरा 100% complete होने के बाद आप इसे install कर देना friends तो अब अशे cancel करते हैं हमने इससे install किया हुए friends तो अब हम इसे open करते हैं तो open करने के बाद आपको यहाँ पर यह permission के लिए पूछे का friends तो आपको allows पर okay करना होगा उसके बाद आपको हैं अपर start basic photo scan का option आ रहा है इस पर क्लिक करना है तो अभी हमारी scanning जो हे start हो गई है friends अब यह जितने भी हमारे delete हुए photos जो भी होंगे friends वो यहाँ पर search हो जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ दिर wait करना होगा friends तो अभी हमारे scanning होने लग गए है फ्रेंड्स आपको यहां पर काफी फोटो मिल जाएंगे फ्रेंड्स जो जो भी आपने डिलीट किया होंगे तो जैसे हम अभी यह वाले फोटो लेना चाहते हैं तो हमको इससे सिलेक्ट करना होगा और अब आपको यहां पर रिकवर का उप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको सेव दफाइल का उप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कर देना है फ्रेंड्स और यहां पर आपको अपना फोल्डर सिलेक्ट करना होगा जिसमें आपको यह फोटो ले जाना है तो और इसे ok कर दना है तो अभी ये file saving हो रही है friends तो ये 6 photo successfully save हो गए है friends तो अभी हम इसको cancel करते हैं तो अभी हम file manager को open करते है friends तो यहां पर आपको internal में download को option अरहा है friends तो यह हमारे photo यहां पर आ गए friends तो हम इसे open करके देखते हैं तो यह आप देख सकते हैं तो उम्मित करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थेंक्स फर वाचिंग